Mahindra and Mahindra and Mahindra finance करीब पाँच परसेंट का उछाल इस स्टॉक में आप देखेंगे। इसके अलावा यहाँ पर अगर आप देखें मॉर्गन स्टैनली की गोल्ड एनबीएफसी पर जो बुलिश रिपोर्ट आई है उससे मणप्पुरम और मुथूट फाइनेंस में खरीदारी नजर आती हुई। तो गोल्ड फाइनेंस स्टॉक्स पर भी फोकस है, यहाँ पर भी अच्छा एक्शन। और साथ ही एसजेवीएन में भी शानदार तेजी, एमएसईडीसीएल से जो 1200 करोड़ का ऑर्डर कंपनी को मिला है, ऑर्डर विन के चलते ये स्टॉक भी फोकस में है। तो ये तीन स्टॉक्स जो कि मिड कैप में मेगा एक्शन की कैटेगरी में शामिल हुए हैं, लेकिन इसके अलावा भी बजिंग कैंडिडेट्स हैं, लगार्ड्स हैं, थीम बेस्ड स्टॉक्स हैं, थीम बेस्ड सेक्टर्स हैं जिस पर हमें नजर रखनी। आइए वामाक्षी से हर रोज की तरह जुड़ते हैं, उनसे समझते हैं कि मिड कैप का एक्शन आखिर कहां दिख रहा है। वामाक्षी, गुड आफ्टरनून, बताएं।
Well, good afternoon Mansi. शुरुआत करेंगे हम कुछ टॉप गेनर्स के साथ। तो M&M फाइनेंशियल ये लिस्ट को टॉप करता हुआ नजर आ रहा है, हमारे मेगा एक्शन स्टॉक्स में भी शामिल है ये। और चार दिन से हम देख रहे हैं कि ये स्टॉक में लगातार तेजी नजर आ रही है। इनफैक्ट नवंबर तीन 2022 से लेकर के अब तक का ये सबसे बड़ा सिंगल डे गेन है Mahindra and Mahindra financial services के लिए। काउंटर पर वॉल्यूम्स भी काफ़ी मजबूत नजर आ रहे हैं। IDFC First Bank भी फोकस में है। चार दिन से स्टॉक में अच्छा मोमेंटम हम देख रहे हैं। आज भी करीब टू दो से तीन प्रतिशत की तेजी नजर आ रही है ये स्टॉक में। सुमिटोमो केमिकल इंडिया लगातार दो दिन से ये स्टॉक हरे निशान में कारोबार करता हुआ नजर आ रहा है। करीब तीन प्रतिशत से अधिक की तेजी ये स्टॉक में भी नजर आ रही है। और नालको पूरा का पूरा मेटल पैक आज फोकस में है, यहाँ पर अच्छी तेजी नजर आ रही है। और नालको भी इसी इसी के चलते टॉप गेनर्स में शामिल है। पाँच दिन से हम देख रहे हैं स्टॉक में काफ़ी अच्छी तेजी नजर आ रही है। इनफैक्ट नवंबर चौदह दो हज़ार बाईस से लेकर के अब तक का ये सबसे बड़ा सिंगल डे गेन है नालको के लिए। इसके अलावा हम फोकस करते हैं अब टॉप लूजर्स पर। तो गुजरात फ्लोरोकेम में लगातार तीन दिन से हम देख रहे हैं कि स्टॉक में दबाव बना हुआ है। नवंबर 11 2022 से लेकर के अब तक का ये सबसे बड़ा सिंगल डे फॉल है गुजरात फ्लोरोकेम के लिए। एपीएल अपोलो ट्यूब्स भी लिस्ट में शामिल है। तीन दिन की तेजी के बाद हम देख रहे हैं कि स्टॉक लाल निशान में कारोबार कर रहा है और आज हम देख रहे हैं करीब तीन प्रतिशत की गिरावट ये स्टॉक में देखने मिल रही है। शॉफलर इंडिया भी फोकस में है। दो दिन की तेजी के बाद हम देख रहे हैं स्टॉक में आज दबाव बना हुआ है, करीब तीन प्रतिशत तक टूटा है ये स्टॉक। भेल भी फोकस में है। फ्राइडे को करीब सात प्रतिशत की तेजी के बाद स्टॉक में हम देख रहे हैं कि आज गिरावट नजर आ रही है। यहाँ पर यहाँ पर भी करीब थ्री पॉइंट फाइव परसेंट की गिरावट देखने मिल रही है। अब बात करते हैं कुछ स्पेसिफिक थीम्स की, तो केमिकल स्टॉक्स फोकस में है। Thirumalai chemical, IG Petrochem, Himadri specialty chemical, Tata chemicals जैसे सारे केमिकल शेयर आपके स्क्रीन्स पर है और यहाँ पर आप देख रहे हैं दो से छः प्रतिशत की अच्छी तेजी नज़र आ रही है। इसके अलावा अगर हम फोकस करते हैं हाउसिंग फाइनेंस कंपनीज पर, यहाँ पर भी हम देख रहे हैं काफ़ी अच्छा मोमेंटम बिल्ड हो रहा है हाउसिंग फाइनेंस कंपनीज में। अगर हम पॉइंट आउट करें India Bulls housing finance, Repco home finance, Can Fin Homes जैसे सारे शेयर आज हरे निशान में कारोबार कर रहे हैं। दो से तीन प्रतिशत की तेजी इन सारे शेयरों में भी देख रहे हैं हम।
एब्सोल्युटली वामाक्षी, शुक्रिया ये सारे के सारे थीम बेस्ड और मिड कैप के एक्शन वाले स्टॉक्स हमारे साथ शेयर करने के लिए। कुछ शुरुआत केमिकल स्टॉक से करना चाहूंगी। अच्छे गेनिंग मोमेंटम यहाँ पर नजर आ रहे हैं और मिड कैप केमिकल स्पेस में अच्छी खासी तेजी तिरुमलई केमिकल, आईजी पेट्रो, हिमाद्री और साथ ही टाटा केमिकल्स के स्टॉक में आज हरे निशान के साथ करीब ढाई से लेकर सात परसेंट तक की तेजी आउट परफॉर्मेंस तिरुमलई केमिकल्स में नजर आ रही है। क्या इस स्पेस पर आपकी नजर है?
डेफिनेटली मुझे लग रहा है कि केमिकल स्टॉक्स अच्छे परफॉर्म करेंगे। सब स्टॉक्स में एक अच्छी खासी मोमेंटम भी है, बट इन सब नामों में से मुझे अभी ये लेवल पे अच्छा लग रहा है टाटा केमिकल, क्योंकि आप देखोगे तो जो दो क्वार्टर पहले उसका रिजल्ट आया था बारह सौ चालीस के आसपास सब स्टॉक ट्रेड कर रहा था, वहां से एक हमने एक लगातार गिरावट देखी है। तो मुझे लग रहा है एक अच्छा खासा बेस बनाया है टाटा केमिकल ने। दो सौ दिन की जो एवरेज है एक हज़ार छह के आसपास, वहां पे बेस बना के पिछले एक हफ्ते में कंसोलिडेट हुआ और आज ब्रेकआउट मिला है। तो आज ही में ब्रेकआउट है और लोअर लेवल्स पे मिल रहा है, तो मुझे लग रहा है कि ये स्पेस पे अगर आप लॉन्ग है तो बाई जारी रखिए, पर फ्रेश बाइंग करना हो तो टाटा केमिकल पे कीजिए। एक हज़ार दस का स्टॉप लॉस लगा के स्पॉट लेवल्स का ऊपर की तरफ फर्स्ट टारगेट रहेगा इंट्राडे के लिए एक हज़ार अस्सी, जो फिफ्टी डे की एवरेज है, और उसके ऊपर अगर आज या कल हमको मोमेंटम दिखता है तो ग्यारह सौ साठ के लेवल्स हम पोजिशनली तीन से छह ट्रेडिंग सेशन में दिख सकते हैं। तो I would recommend Tata chemical ये लेवल पे।
ओके, तो चलिए केमिकल प्लेस पर ये है आउटलुक, लेकिन इसके अलावा मिड कैप में खबरें भी ढेर सारी हैं जो कि the news which are doing the rounds. कई सारे स्टॉक्स न्यूज फ्लोज के चलते भी एक्शन में हैं और ये सारी न्यूज भी एक बार वामाक्षी से समझ लेते हैं। वामाक्षी, आप बताइए।
जी बिल्कुल, शुरुआत करते हैं हम इंडियन एनर्जी एक्सचेंज के साथ। आईईएक्स फोकस में है। नवंबर 2022 के लिए उन्होंने पावर मार्केट पर अपडेट दिया है और उनके मुताबिक इलेक्ट्रिसिटी वॉल्यूम ट्रेडेड में करीब 9% की ईयर ऑन ईयर बेसिस पर ग्रोथ देखने मिली है, मगर ओवरऑल वॉल्यूम में करीब 16% की गिरावट दिख रही है, क्योंकि नवंबर 2021 में एक्सेप्शनली हाई आरईसी वॉल्यूम्स देखने मिल रहे थे पेंटअप डिमांड के चलते। डे अहेड मार्केट में भी इंक्रीज, एक राइज देखने मिला है 18% मंथ ऑन मंथ बेसिस पर और 8% ईयर ऑन ईयर बेसिस पर। आईईएक्स का की तरफ से एक और एक पॉजिटिव स्टेटमेंट जो आई है कि उन्होंने अपना मार्केट शेयर रिटेन किया है, 95% पर इनका मार्केट शेयर है, मगर इसके बावजूद स्टॉक में हम देख रहे हैं कि आज अच्छी तेज़ी नज़र आ रही है और अगर हम तीन मंथ के बेसिस पर देखें तो डेफिनेटली स्टॉक में गिरावट निकली मिल रही है, बट आज स्टॉक हरे निशान में कारोबार कर रहा है। पीटीसी इंडिया फाइनेंशियल सर्विसेज की तरफ से आ, उनके नतीजों के पर स्टॉक रिएक्ट करता हुआ नजर आ रहा है। टोटल इनकम दूसरे तिमाही एफ वाई ट्वेंटी थ्री के लिए 196 करोड़ पर है। एन आई एम्स में भी थोड़ा सुधार आया है, फोर पॉइंट वन फोर से फोर पॉइंट थ्री फोर परसेंट की इम्प्रूवमेंट देखने मिली है सालाना बेसिस पर। बोरोड फंड्स की जो कॉस्ट है वहां पर भी एक हल्की सी गिरावट देखने मिली है, 7.5% पर थे दूसरे तिमाही एफ वाई ट्वेंटी टू में और अब वो गिरकर हो गए 7.46%। तो overall good set of numbers, जिसके चलते पीटीसी इंडिया फाइनेंशियल सर्विसेज भी फोकस में 5% की तेजी ये स्टॉक में हम देख रहे हैं। ईज माई ट्रिप भी फोकस में रहेगा। गो फर्स्ट ने एक exclusive general sales agreement sign किया है ईज माई ट्रिप के साथ। ये 3 ईयर की एक्सक्लूसिव पार्टनरशिप डील है। ईज माई ट्रिप एक ऑफिशियल डिस्ट्रीब्यूटर, प्रमोटर और मार्केटर बनेंगे पैसेंजर टिकट्स के लिए सऊदी अरेबिया में, जिसके चलते ईज माई ट्रिप भी फोकस है। मगर हमने देखा है कि स्टॉक में काफ़ी अच्छा रनअप देखने मिला था पिछले कुछ दिनों में, मगर आज स्टॉक में थोड़ी मुनाफा वसूली देखने मिल रही है, 5% तक टूटा है ये स्टॉक। और आखिर में हम फोकस करेंगे एंजल वन पर। क्लाइंट बेस में हमने देखा करीब 2.6% मंथ ऑन मंथ बेसिस पर ग्रोथ देखने मिली है। ग्रॉस क्लाइंट एक्विजिशन में हालांकि गिरावट देखने मिली है, 6% की गिरावट मंथ ऑन मंथ बेसिस पर और 28% की गिरावट ईयर ऑन ईयर बेसिस पर। रिटेल टर्नओवर का मार्केट शेयर ओवरऑल इक्विटी का जो है वहां पर भी करीब 57 बेसिस पॉइंट्स की गिरावट देखने मिल रही है, जिसके चलते हम देख रहे हैं एंजल वन का स्टॉक भी आज दबाव में है, करीब 4% तक टूटा है आज के ट्रेडिंग सेशन में।
हम्म, ढेर सारी खबरें और ढेर सारी खबरें कंपाइल कर वामाक्षी ने हमें एक साथ सारी इन ब्रीफ बताई हैं। Thanks for that Vamakshi. चलिए अब न्यूज फ्लोज के चलते भी कुछ कुछ स्टॉक्स हैं जो कि डिस्कस करते हैं। महिंद्रा एंड महिंद्रा फाइनेंस पर सीधा मेरी नजर जा रही है क्योंकि यहाँ पर बिजनेस अपडेट है और इसके बाद ये स्टॉक में मूवमेंट नजर आ रही है। नवंबर में डिसबर्समेंट 75% बढ़ी है, 2022 में अब तक डिसबर्समेंट जो है वो 99% बढ़ चुकी है और कलेक्शन एफिशिएंसी जो है वो भी बढ़त ही दिखा रही है। तो बिजनेस अपडेट पॉजिटिव लग रहा है। ऑलमोस्ट 29 टू 30% के अपमूव पिछले छह महीने में कुछ एम एन एम फाइनेंस का ये स्टॉक दिखा चुका है। इस पर आपकी राय, टेक्निकली चार्ट्स कैसे दिख रहे हैं?
अगर हम M&M फाइनेंशियल की टेक्निकल बात करें तो डेली चार्ट्स में ऑफ कोर्स जैसे ही आपने बोला कि अच्छा रनअप दिया है पिछले एक डेढ़ महीने में, लेकिन वीकली चार्ट्स अभी मैं नोटिस कर रहा था तो फ्रेश ब्रेकआउट है, क्योंकि 19 फरवरी 2020 यानी कि कोविड के पहले जब रैली खत्म हुई थी तब ये लास्ट टाइम 240 का रेट हमको दिखा था कैश में, तो पहली बार हम ऑलमोस्ट ढाई साल बाद ये लेवल क्रॉस कर रहे हैं, तो वीकली पे फ्रेश ब्रेकआउट है। तो ये लेवल पे शॉर्ट टर्म ट्रेडर्स को राय नहीं रहेगी कि आप ट्रेडिंग करें, क्योंकि risk ratio is not favourable, but yes investment point of view अगर आपकी एक लॉन्ग टर्म के लिए इच्छा है तो ये लेवल पे खरीदारी करें। ब्रेकआउट दिखा है, 220 would be a good stop loss for investment medium term 6 से 8 महीने के लिए, और टारगेट 291 तक जा सकता है 6 से 8 महीने के लिए।
अच्छा, ओके। कुश, ये गोल्ड फाइनेंस कंपनीज पर आपका आउटलुक क्या है? क्योंकि आज मणप्पुरम फाइनेंस, मुथूट फाइनेंस भी फोकस में है। मॉर्गन स्टैनली की एक बुलिश रिकॉर्ड भी आई है, रिपोर्ट भी आई है गोल्ड एनबीएफसीज पर। रेटिंग ओवरवेट है मणप्पुरम फाइनेंस के लिए विद अ टारगेट ऑफ 150, करीब 5% की तेजी इस वक्त स्टॉक में है। यहाँ से और तेजी की गुंजाइश नजर आ रही है इस रिपोर्ट में। और मुथूट में इक्वल वेट की रेटिंग है और 1150 तक के यहाँ पर टारगेट्स एंटिसिपेट किए जा रहे हैं। वैल्यूएशंस आकर्षक लग रहे हैं इस रिपोर्ट में दोनों के लिए। आपकी राय क्या होगी?
गोल्ड फाइनेंशियल कंपनी में मुझे लग रहा है अच्छा एक बोल सकते हैं कि एक अच्छा फ्यूचर है। फंडामेंटल अगर हम बात करें तो गोल्ड प्राइसेस आर राइजिंग और gold finance is an easiest way और लो इंटरेस्ट पे भी मिलता है। और जैसे कि हम देख रहे हैं कि बैंक के ब्याज दर बढ़ रहे हैं तो it is getting expensive and harder to get loans for बोल सकते हैं एक मिड साइज इन्वेस्टर या ट्रेडर के लिए या कंज्यूमर के लिए। तो गोल्ड एक फाइनेंस है कि इजी वे आउट है और गोल्ड के प्राइसेस भी बढ़ रहे हैं तो एक एडवांटेजेस भी है जो कंज्यूमर गोल्ड लोन लेते हैं। तो मुझे लग रहा है फ्यूचर अच्छा है यहाँ से। और मुथूट फाइनेंस की अगर बात करें तो yes the stock has given a fresh breakout today. 200 दिन की जो एवरेज है 1140 उसके ऊपर आज ट्रेड हो रहा है। ये लेवल छह महीने में पहली बार क्रॉस कर रहा है, क्रॉस ओवर हो रहा है। तो टेक्निकली भी मुझे लग रहा है अच्छा लेवल है ट्रेडिंग करने के लिए। 1110 के स्टॉप लॉस से शॉर्ट टर्म ट्रेडर्स इसमें ट्रेड कर सकते हैं, फ्यूचर्स भी ले सकते हैं। 1220 के लेवल शॉर्ट टर्म में यानी कि दिसंबर एक्सपायरी में दिख सकते हैं। और इन्वेस्टर भी है तो 1070 के स्टॉप लॉस से बाय करें। हम मुझे लग रहा है 1400 के लेवल हम छह आठ महीने में दिख सकते हैं।
एब्सोल्युटली। एक और स्टॉक है कुछ क्लीन साइंस एंड टेक्नोलॉजी, इसमें अच्छी मजबूती आज नजर आ रही है। करीब चार परसेंट की तेजी के साथ ये स्टॉक्स में ऑलमोस्ट इस स्टॉक में ऑलमोस्ट एट डे हाई अच्छी मजबूती के बीच ट्रेड दिख रहा है। ऐसा कोई मोमेंटम था नहीं पिछले छह महीनों में भी स्टॉक ने इतनी अच्छी परफॉर्मेंस नहीं दिखाई। ये आज की वन साइड या एक वन ऑफ कह सकते हैं क्लीन साइंस में, ये यहाँ से चार्ट्स आपको और ज्यादा दुरुस्त दिख रहे हैं।
हाँ डेफिनेटली पिछले दो हफ्तों से अगर देखोगे तो एक कंसोलिडेट हुआ था स्टॉक 1500 से 1540 के बीच में। First time it has broken out of this consolidation range. तो लग रहा है कि कंफर्मेशन के लिए वेट करना चाहिए। जैसे आपने राइटली नोटिस किया है कि 2700 से मार्च में 2700 रुपए के आसपास इसका रेट था, वहां से लगातार गिरता गया है। तो it's difficult to trust this move, but we'll wait for confirmation. Base काफी स्ट्रांग बना है, बट बेस का कंफर्मेशन के लिए 50 दिन की जो एवरेज है 1590, उसके ऊपर अगर क्लोजिंग आता है तो ही हम नेक्स्ट डे इसको बाय करेंगे। तो technically we'll wait for confirmation. Base बन चुका है, डोंट जंप इन. ये अगर स्टॉक 1590 के ऊपर क्लोजिंग आता है तो next day we will buy for the target of सत्रह सत्रह सौ चालीस। तो wait for a confirmation, at least sell करने की जरूरत नहीं है इस लेवल पे घबरा के, बट बाय करने के लिए कंफर्मेशन के लिए वेट कीजिए।
बिल्कुल सही रहा है, यहाँ पर 1590 तक के लेवल्स का इंतजार करें और उसके बाद बेस यहाँ पर बनता हुआ दिख रहा है, लेकिन उसके बाद कोई नई पोजीशंस को लेने के बारे में सोचें। आ, उसी के बाद न्यू पोजीशंस पर कोई राय मिलेगी, लेकिन अगर एग्जिस्टिंग पोजीशन है तो इस तेजी के बाद एक बार जरूर रुकें, इस तेजी को देखते हुए अपनी पोजीशंस को इंटैक्ट रखें। यहाँ से एक बेस बन रहा है तो तेजी के आसार हैं।